यह बात सही है, जनसंख्या जितनी जादा उतना बहुत जादा, लिकिन यही एक बात नहीं है, क्योंकि जनसंख्या जैसे एक बोज के रूप में देखी जा सकती है, वैसे जनसंख्या का ठीक से उपयोग किया, तो एक साधन बनता है, एसेट बनता है, आज अपनी इतनी जनसंख्या है तो जैसे उसका वरनन्द बोच के रूप में हो सकता है वैसे हम यह भी कह सकते हैं कि हम आज डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिती में है 57 करोर युवाओं की संख्या किसी दुनिया के देश में नहीं है चीन हमारा पडोसी बुड़ा हो चुका है हम जवान रहने वाले 30 साल तक कि जनसंख्या में प्रमान का भी संतुलन चाहिए हमने हम भुखते हैं जनसंख्या का असंतुलन हुआ तो 50 साल पहले उसके गंबिर परिनाकों को हमने भुखता और किवल हमारा ऐसा हुआ ऐसा नहीं आज की तारिक में पूर्वत तिमोर नाम का एक नया देश बना दक्षिन सुदान नाम का नया देश बना कोसो वो बना जनसंख्या में पंथ संप्रदाय के प्रमान में अंतर आने से नये देश बन गए देश तूट गए यह असंतुलन जन्मदर एक भाग है उसका लेकिन जोर जबरदस्टी या छलकपट से लालच से मतान तरण यह सबसे बड़ा फैक्टर है और जा सीमापार से घुसपैट होती है वहाँ घुसपैट से भी यह होता है उस संतुलन का भी ध्यान रखना देशित की दूट्री से अनिवार यह बात है और इसलिए जनसंख्या की एक समगर नीती बने वो सब पर समान रूप से लागू एक बार बनने के बाद किसी को छूट न मिले और समाज इसको स्विकार कर ले इसलिए उसके लिए मन बना कर उसको लाया जाए इसकी आवश्शक्ता है क्योंकि फिर से समाज में अगर उसको नहीं माना तो नीती क्या करेगी समाज स्विकार करता है अगर लाब देने वाली बात है स्वार्थिक की बात है समाज सहर से स्विकार करता है उसको लिए समझाना नहीं पड़ता लाब दिखता है या तीन साल के बाद पास साल के बाद दस साल के बाद बच्चों को मिलने वाला है ये अगर पक्का है समाज उसको स्विकार करता है लेकिन जहां देश के लिए छोड़ना पड़ता है हमको नहीं मिलेगा किसी और को का जलना बंद करके देना पड़ता है वहां समाज में स्वयोग दिखता है कि प्रतिरोद दिखता है सवाल बात है जो ऐसा त्याग करना पड़ता है जो ऐसी तपस्या करनी पड़ती है उसको भी समाज स्विकार करे इसलिए